अगर आप भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी खबर है। आप भी हर एक चीज़ को गूगल करते हैं। गूगल सर्च पर आप ज़्यादा भरोसा कर बैठे हैं तो देखिए आप भी ठगी के शिकार हो सकते हैं। अगर हम सिर्फ पटना की बात करें तो पटना में हर रोज Cyber ठगी के 12 से 15 मामले दर्ज हो रहे हैं और ये वो मामले हैं जो लोग जाकर Cyber थाने में बता रहे हैं। इसके बावजूद भी कोई अभी ऐसे जो लोग हैं वो बाज नहीं आ रहे हैं, लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि किस तरीके से ऐसे ठगी से वो खुद को बचा पाएं। अब जो मामला सामने आया है वो ये है कि Facebook के माध्यम से सस्ता आईफोन बेचा जा रहा है, तो कहीं पर टूर पैकेज दिया जा रहा है, तो कहीं जो पार्ट टाइम जॉब है उसके नाम पर लोगों से लाखों रुपए ठग लिए जा रहे हैं। पूरा मामला क्या है, किस तरीके से जो ठग हैं वो नया-नया तरीका अपना रहे हैं, कैसे आपको बचना है, क्या कुछ सावधानी बरतनी है और किस तरीके से गूगल पर एक सर्च करना आपको भारी पड़ सकता है या आपका Bank Account खाली कर सकता है, ये सारी जानकारी आगे रिपोर्ट में आपको हम देंगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। देखिए, पटना का मामला है जहां पर पार्ट टाइम जॉब के नाम पर कभी ठगी हुई है तो कहीं पर सस्ता आईफोन देने के नाम पर जवान को ठग लिया गया है। इतना ही नहीं बल्कि जो आ, Cyber ठगी के मामले हैं वो दिन ब दिन कुछ इस कदर बढ़ रहे हैं कि हर रोज ऐसा डेटा बता रहा है कि 12 मामले तो दर्ज हो ही जा रहे हैं। लेकिन पुलिस का ये भी कहना है कि कई लोगों को तो पता भी नहीं है कि Cyber थाना में जाना होता है, इन सब चीजों की जानकारी देनी होती है और आगे इस पर जांच पड़ताल करके ऐसा भी हो सकता है कि उनके पैसे जो हैं वो वापस कर दिए जाएं। लेकिन कई लोग इस बात से अनजान रहते हैं कि उनके साथ ठगी हुई है और यही वजह है कि जो ठग हैं वो ये मामले बढ़ाते जा रहे हैं और लोगों को अलग-अलग अनोखे तरीके से ठगने का काम कर रहे हैं। जी हाँ, पहला मामला आपको हम बताते हैं तो Facebook के माध्यम से सस्ता आईफोन बेचा जा रहा है। अगर आप भी Facebook, Instagram, व्हाट्सएप या फिर कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते होंगे तो ज़्यादातर आप देखते होंगे कि बहुत सारे ऐसे एडवर्टीजमेंट आपको दिखाए जाते हैं जहां पर आईफोन हो या फिर कोई भी महंगी चीज़ें हो, उसका जो दाम है वो काफ़ी सस्ता बताया जाता है और कम दाम में वो चीज़ें बेची जाती हैं, जिसके लालच में आकर लोग ठगी के शिकार हो जाते हैं। और ऐसा ही कुछ हुआ है एक एसएसबी जवान के साथ। एसएसबी जवान से 4 लाख रुपए की ठगी कर ली गई है। जोसेफ इनका नाम है और जोसेफ नाम के जो एसएसबी जवान हैं इन्होंने आईफोन खरीदने का सपना पाल रखा था और आईफोन 14 प्रो मैक्स के चक्कर में 4 लाख रुपए इनसे ठग लिए गए हैं। इनका कहना है कि Facebook पर एक इन्होंने एड देखा, एडवर्टीजमेंट के माध्यम से इन्हें बताया गया कि इन्हें सस्ता आईफोन दिया जाएगा, हर महीने चार हजार रुपए इन्हें देने होंगे, जिसके लालच में आकर पहले तो इन्होंने आईफोन का सपना देखा और उसके बाद पैसे देते गए देते गए और ऐसे करके एक दो लाख नहीं बल्कि चार लाख रुपए तक इन्होंने दे दिया। और बाद में जब इन्हें मालूम पड़ता है कि इनके साथ ठगी हो रही है तब जाकर ये शिकायत करते हैं, मगर अब तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जांच चल रही है, पैसे कब वापस आएंगे ये देखने वाली बात होगी। लेकिन ये पहला मामला है और भी कई सारे तरीके हैं जो कि आपको एक एक करके हम बताएंगे ताकि अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो आप सावधान हो सके। दूसरा मामला भी टूर पैकेज का है। जी हाँ, टूर पैकेज के नाम पर तीन लाख रुपए की ठगी कंकरबाग में हुई है। कंकरबाग के डॉक्टर्स कॉलोनी की ये घटना है जहां पर टूर पैकेज का जो रेट है वो काफ़ी कम बताया गया। बताया गया कि तीन लाख में रियाज अहमद नाम के युवक को घुमाने का सपना दिखाया गया और उसके बाद जब रियाज अहमद टूर पैकेज को पसंद करते हैं और उसके बाद वो पैसे जमा करते हैं ताकि वो घूमने जाएं और उस चक्कर में ये तीन लाख रुपए गवा चुके हैं। हालांकि जब इन्हें इस बात की भनक लगी तब जाकर उसकी शिकायत इन्होंने साइबर क्राइम पोर्टल पर किया है। अब इस मामले में आगे जांच करके क्या कुछ कार्रवाई की जाती है देखने वाली बात होगी। इतना ही नहीं बल्कि अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं या फिर कोई फ़ोन कॉल आता है, कोई मैसेज आता है, तो पार्ट टाइम जॉब की बहुत सारे जो मैसेजेस हैं वो लोगों के फ़ोन पर भेजे जाते हैं। इसके साथ साथ Facebook या फिर व्हाट्सएप, Instagram, ये सब पर भी मैसेज भेज के लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है। लेकिन इस बार जो पटना से नज़दीक फतुआ का ये मामला है जहाँ पर प्रकाश नामक एक लड़के को एक लड़की का फ़ोन आता है जो कहती है कि पार्ट टाइम जॉब उसे देगी, पार्ट टाइम जॉब का ऑफर दिया जाता है जहाँ सिर्फ रिव्यू देकर लाखों रुपए कमाने का लालच सामने युवक को दिया गया था और इसी जाल में फंसकर लड़के ने दो लाख रुपए गवा दिए हैं। बाकी एक और मामला है जो कि पटना में खगौल का है, जहां पे क्रेडिट कार्ड के माध्यम से लोगों को ठगा गया है और ऐसे कई सारे मामले हैं। बाकी इस क्रेडिट कार्ड वाले मामले में बत्तीस लाख रुपए की ठगी हुई है। तो ये मामले एक एक करके आपको हमने इसलिए बताए ताकि आप समझ सके कि सिर्फ ओटीपी, फोन, मैसेज और लिंक के जरिए ही नहीं बल्कि कई और भी जो तरीके हैं वो साइबर जो क्राइम कर रहे हैं, जो अपराधी बैठे हुए हैं वो अपना रहे हैं और लोगों को ठगने का काम कर रहे हैं। तो अगर आपके पास भी ऐसे कोई मैसेज आते हैं, कोई कॉल आते हैं या फिर कोई भी एडवर्टीजमेंट अगर आप Facebook और Instagram पर देखते हैं या फिर गूगल पर कुछ सर्च करते हैं तो किसी भी नंबर पर आप जाने बिना फ़ोन मत कीजिए, वरना आप भी ऐसे ठगी के शिकार हो सकते हैं। और अगर ऐसा कुछ होता है तो आप पास के थाने में जाकर उसकी शिकायत कर सकते हैं, साइबर पोर्टल पर जाकर भी आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। बाकी उस मामले में जांच की जाएगी आगे और आपका जो मामला है वो सुनकर उसका जो सुनवाई है वो किया जा सकता है। बाकी ऐसे मामलों को लेकर आपकी क्या राय है आप बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।